पुराना सफेद दाग, आप में से ऐसे लोग जिनको सफेद दाग, leucoderma, vitiligo, इस तरह की जो बीमारी बोलते हैं कि शरीर में सफेद दाग हुए थे, अब वो सफेद दाग होके दो साल के ऊपर का टाइम हो गया है और वो सफेद दाग दो साल में बिल्कुल भी बढ़ नहीं रहा, एक जगह हुआ था बस उसी जगह पड़ा हुआ है, कोई नया दाग भी नहीं आ रहा है। और अगर चोट भी लगती है, सपोज कि यहाँ पे आपको कट हो गया, चोट लग गई, तो वो चोट ठीक हो जा रही है, वो इंजरी ठीक हो जा रही है, उस चोट वाली जगह पे सफेद दाग नहीं हो रहा है। अगर ये तीन के तीनों लक्षण प्रेजेंट है तो उसको हम बोलेंगे stable vitiligo या stable leucoderma. इसमें दो टाइप होता है, एक अनस्टेबल होता है जो कि बहुत तेजी से फैलता है और एक होता है स्टेबल। तो स्टेबल में मतलब वो दो साल से पुराना हो गया, नया नया दाग जिसमें नहीं आ रहा है एक वो, और जहाँ भी चोट लगेगी वहाँ पर आपको वो घाव भर जाएगा, सफ़ेद दाग नहीं बनेगा। तो ये हुआ stable vitiligo, जिसको हम आम बोलचाल की भाषा में पुराना सफ़ेद दाग ऐसे भी बोलते हैं। अगर वो तकलीफ है तो उसमें हम आयुर्वेद के थ्रू क्या-क्या कर सकते हैं, क्या-क्या चीज़ों का आपको ध्यान रखना चाहिए, पूरी जानकारी आज इस वीडियो में। स्वागत है आप सभी का mishraveda में, और आज हम बात कर रहे हैं सफ़ेद दाग के बारे में, खास करके जिनको पुराना सफ़ेद दाग है, लंबे समय से बना हुआ है, उस सफ़ेद दाग की समस्या में क्या-क्या उपाय या क्या-क्या इलाज कर सकते हैं। पूरी दुनिया में सबसे ज़्यादा जो सफ़ेद दाग के रोगी हैं वो हमारे देश में होते हैं, मतलब भारत में सबसे ज़्यादा सफ़ेद दाग leucoderma vitiligo के पेशेंट पाए जाते हैं। पूरी दुनिया में सत्तर मिलियन, मतलब एक से लेकर डेढ़ परसेंट के लोगों को इस तरह की सफ़ेद दाग की बीमारी है। अब ये सफ़ेद दाग की जो समस्या है उसको हम तीन अलग-अलग कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं, मतलब शरीर पे कितने हिस्से पे हुआ है उस हिसाब से तीन अलग-अलग इसके नाम दिए जाते हैं। पहला कैटेगरी इसकी आती है वो है फोकल। फोकल अर्थात आपको सफ़ेद दाग होगा, एक छोटी सी जगह पे होगा और वहीं पे लंबे समय तक पड़ा हुआ रहेगा। समझो कि आपको पैर के टखने पे हो गया या पैर के घुटने पे हो गया, हाथ के यहाँ पर हो गया, कहीं भी कोई एक जगह वो सफ़ेद दाग हो जाएगा और लंबे समय तक दो या दो साल, पाँच साल, दस साल, बीस साल वहीं पड़ा रहेगा, ना तो वो फैलेगा ना कुछ होगा। इसको बोलते हैं फोकल। इस तरह का अगर आपको सफ़ेद दाग है तो ये ज़्यादा आसान है, मतलब ज़्यादा अच्छे से इसे ठीक कर सकते हैं। दूसरा टाइप का जो सफ़ेद दाग होता है उसे सेगमेंटेड बोलते हैं। सेगमेंटेड अर्थात कि आपके शरीर पे ये ज़्यादा बड़े हिस्से पे होगा, सपोज कि एक हाथ पे होगा या एक पैर पे होगा या एक हाथ पैर दोनों मिलाकर होगा। इस तरह का अगर आपको सफ़ेद दाग है तो इसको ठीक करना बहुत मुश्किल होता है। क्यों? क्योंकि एरिया ज़्यादा बड़ा है। और तीसरा होता है यूनिवर्सल या फिर जिसको जनरल भी बोलते हैं कि पूरे शरीर पे फैला हुआ सफेद दाग होगा, और अगर पूरे शरीर पे फैला हुआ सफेद दाग है तो वो इनक्योरेबल होता है, अर्थात उसमें आप बहुत ज्यादा कुछ कर नहीं सकते। तो इस तरह इस तरीके से तीन टाइप के सफेद दाग हमें देखने मिलते हैं। तो आयुर्वेद में जो भी पुराना सफेद दाग है उसके इलाज में सबसे पहले तो बोला है कि आप शरीर का शोधन करो। क्यों शोधन करो? क्योंकि आयुर्वेद में ऐसे बोला गया है कि जब भी, भी दोष वात पित्त कफ बहुत जरूरत से ज्यादा इकट्ठा हो जाएंगे तब वो व्याधि करेंगे। तो छोटी मोटी बीमारियों में दोष आप उपवास कर लेते हैं, फास्टिंग कर लेते हैं, एक्सरसाइज कर लेते हैं, डाइट चेंज कर लेते हैं, ठीक हो जाता है। बट जब ये सारी चीज़ें करके भी इलाज नहीं हो रहा है, इसका मतलब दोष बहुत ज़्यादा मात्रा में है, तो उसको वमन करके या फिर विरेचन करके, वमन मतलब उल्टी करके पाँच छः दिन घी पी के मालिश करके आयुर्वेदिक औषधि दे के उल्टी करके निकाल दो, या चार पाँच दिन तक घी पी के मालिश करके दो तीन दिन फिर उसको मोशन करके निकाल दो। एक ये तरीका बोला है। दूसरा फिर बोला है ऐसी औषधियाँ यूज करो कि जो उस सफेद दाग को क्लियर करने में मदद करे। तो अनस्टेबल अगर सफेद दाग है, मतलब तेजी से फैलने वाला सफेद दाग है, तो कभी भी हम स्ट्रॉन्ग दवा, मतलब बहुत ही ताकतवर दवाइयां वो यूज नहीं करेंगे, तब सॉफ्ट मेडिसिन यूज करेंगे। बट पुराना लंबे समय से पड़ा हुआ सफेद दाग है तो उसमें हम स्ट्रॉन्ग दवाइयां यूज करेंगे, जैसे कि बाकुची नाम की जो दवाई होती है वो उष्ण होती है, गर्म होती है और सफेद दाग की सबसे बेस्ट दवाइयों में से एक बोली है। तो वो बाकुची का ओरल खाने के लिए यूज करना, या फिर उसका जो तेल होता है उस तेल को लगाकर धूप में 15 से 20 मिनट बैठना, ये एक टेक्निक की जाती है। या और भी जो गर्म दवाइयां हैं, जैसे कि गोमूत्र आसव नाम की एक औषधि है, गौमूत्र गर्म होता है नेचर में, उष्ण तीक्ष्ण भेदन करने का काम करता है। तो पुराना अगर सफेद दाग है तो उसमें ये बहुत अच्छी दवा होती है। 10 से 15 एम एल की मात्रा में सुबह शाम इसे अगर लिया जाता है तो उस सफेद दाग को क्लियर करने में मदद करती है। एक और कॉम्बिनेशन है जो कि बहुत अच्छा काम करता है, वो है आंवला, खदीर और बाकुची का। तो आंवला स्किन पे जाना वाला टॉनिक है, रसायन है, ठंडा है नेचर में, और खदीर वो भी स्किन पे जाने वाला ड्राई है नेचर में, ठंडा है स्किन की, तो कुष्ठ स्किन रिलेटेड जितनी भी दवाइयाँ हैं उसमें खदीर को सर्वश्रेष्ठ औषधि बोली है, और बाकुची गर्म है नेचर में। तो ये जो कॉम्बिनेशन है, तो आंवला, बाकुची, खदीर समान मात्रा में सुबह शाम खाने के लिए लेते हैं लंबे समय तक। ऑब्वियस सी बात है, सफ़ेद दाग है तो 2-3 महीने में कुछ नहीं होने वाला, 1.5 या 2 साल तक कंटिन्यू सुबह शाम लेते हैं तो ये उस पर बहुत अच्छा काम करेगा। खदीर का ही एक बनने वाला जो मेडिसिन है जिसको खदीरा रिष्ट बोलते हैं, वो एक बहुत अच्छा स्किन पे काम करता है, सफ़ेद दाग पे जाके काम करने का काम करता है। तो खदीरा रिष्ट का 15 से 20 एम एल की मात्रा में सुबह शाम खाने के बाद अगर लंबे समय तक यूज़ करते हैं, ऑब्वियस सी बात है आपके डॉक्टर से पूछ के, तो ये इसमें बहुत अच्छा काम करेगा। एक आयुर्वेदिक जो हम रेफरेंस पढ़ते हैं तो उसमें असनादि गण नाम की एक मेडिसिन आई है, एसडीएम फार्मेसी का असनादि काढ़ा भी शायद आता है। असनादि गण की जब हम मेडिसिन पढ़ते हैं और वो मेडिसिन किन किन बीमारियों में काम करती है पढ़ते हैं, तो उसमें एक कमाल का उन्होंने शब्द दिया है श्वित्र। श्वित्र अर्थात जो सफ़ेद दाग होता है उस सफ़ेद दाग को ठीक करने का काम असनादि गण करते हैं। तो पुराने समय से पड़ा हुआ अगर सफ़ेद दाग है, अगर छोटी सी जगह पे है या लंबा, मतलब पूरे शरीर पे नहीं फैला है, सपोज कि आपका 40 टू 50 परसेंट उसने एरिया कवर किया है। तो ऐसे टाइम पे असनादि गण पीने के लिए यूज़ करना, असनादि गण की औषधियों का लेप करना, उसी को पानी में उबालकर उस पानी से नहाना, ये एक बहुत अच्छा प्रैक्टिस रहेगा जो किया जा सकता है। और सफ़ेद दाग की सबसे कमाल की बात बोली है वाग्भट जी ने अपने चिकित्सा स्थान का जो उनका बीसवां चैप्टर, मतलब जो इलाज चिकित्सा कैसे करनी चाहिए, उसमें जो उन्होंने बीसवां अध्याय ट्वेंटी चैप्टर जो लिखा है, उसको उन्होंने श्वित्र कृमि चिकित्सा अध्याय ऐसे करके लिखा है कि जो श्वित्र है, सफ़ेद दाग की समस्या है, उसमें कृमि का कहीं ना कहीं इन्वॉल्वमेंट आपको हमेशा देखने मिलेगा। तो ऐसे पेशेंट जिनको लंबे समय से सफ़ेद दाग बना हुआ है, उनमें एक चीज़ हमें ये देखने मिलती है कि उनको बहुत लंबे समय से पास्ट हिस्ट्री रहती है कृमि की, वम्स की, कि लैट्रिन के यहाँ पे खुजली होती है या बॉडी में ईचिंग होने की तकलीफ होती रहती है, या ऐसे पेशेंट लंबे समय से तिल, गुड़, रात में सोते समय दूध लेना, रोज़ दही खाना, चीज़, पनीर जैसे बहुत ज़्यादा जो हैवी टू डाइजेस्ट आइटम होते हैं, खाने के बाद गुड़ खाना, खाने के बाद चॉकलेट्स खाना, बार बार मिल्क शेक या फिर विरुद्ध आहार लेने की आदत होना कि दही और मुर्गा साथ में खा रहे हैं, या दूध का आइटम, दूध वाली चाय है उसके साथ नमक का अपना भजिया, फरसान, खमन या फिर चाय चपाती जैसे जो कॉम्बिनेशन है वो बहुत बार देखने मिलते हैं कि महाराष्ट्र में, गुजरात में कि सुबह चाय बनाई है उसके साथ चपाती, चपाती में तेल नमक डाला है वो खा रहे हैं। तो विरुद्ध आहार, अपोजिट कॉम्बिनेशन वाली चीज़ें खाना और ऐसी चीज़ें खाना जिससे कृमि बढ़ते हैं, जैसे कि दिन में सोना, उड़द है, तिल है, गुड़ है, बहुत ज़्यादा अति स्वीट, बहुत ज़्यादा मीठा खाने की जिनको आदत है, बिल्कुल भी कड़वा टेस्ट जो है वे पसंद नहीं, छूते भी नहीं है, तो ऐसे लोगों को ये सारी चीज़ें बंद करने की ज़रूरत है अगर आप सच में सफ़ेद दाग ठीक करना चाहते हैं तो। श्वित्र के बारे में, सफ़ेद दाग के बारे में आयुर्वेद में एक और विशेष शब्द आया है, प्रशम्यति क्षीण पापस्य। अब आयुर्वेदिक एक आस्तिक शास्त्र है, आस्तिक शास्त्र अर्थात जिसमें पुनर्जन्म ये या फिर स्वर्ग नर्क, पुण्य पाप, इस तरह की चीज़ों के बारे में आयुर्वेद में बहुत सारे रेफरेंसेस दिए गए हैं। तो ऐसे कहा गया है कि जो क्षीण पापस्य मतलब अच्छे कर्म करना या ऐसे कर्म करना जिससे कि जो भी अगर पास्ट के पाप कर्म है वो अगर कट हो जाते हैं, सूर्य की पूजन करना, उपासना करना, तो ऐसे कहा है कि ऐसे लोगों का जो श्वित्र है वो अपने आप ठीक हो जाता है। ये भी एक रेफरेंस आया है। तो काउंसलिंग में पेशेंट को ये कि पाप कर्म अवॉइड करना और पुण्य कर्म, अच्छे कर्म की तरफ ज़्यादा फोकस करना, ये भी चीज़ें थोड़ा सा ब्रेन में रख के आस्तिक चीज़ें करना, अच्छी चीज़ें करना, इस पे फोकस करने के लिए हम ज़्यादा पेशेंट को बोलते हैं। तो पुराना अगर सफ़ेद दाग की तकलीफ़ है तो उसमें जो बाकुची का तेल है वो लगा के धूप में बैठना, ऑब्वियस सी बात है। ये चीज़ें अपने एक बार आप जो भी नज़दीकी आयुर्वेदिक डॉक्टर होंगे उनसे पूछ के करेंगे तो ज़्यादा अच्छा। औषधियों में बाकुची का इंटरनल सेवन, कई बार इसको रसायन के तौर पे यूज़ किया जाता है, मतलब एक बाकुची का बीज और काला तिल पहले दिन, दूसरे दिन दो, तीसरे दिन तीन, चौथे दिन चार, ऐसे बढ़ाते हुए पंद्रह दिन तक ले जाना और फिर घटा के पंद्रह, चौदह, तेरह, बारह, ग्यारह, दस ऐसे उस पर लाना। तो इस तरह जो वर्धमान प्रयोग आयुर्वेद में बोले हैं वो भी करने से लंबे समय तक ये प्रयोग करते हैं तो जो भी पुराना दाग है उसमें जो तीन कैटेगरी बोली थी तो उसमें से जो फोकल है उसमें भी जो पुराना और सेगमेंट है वो तो ठीक हो जाएगा, पर पूरे शरीर का उतने जल्दी ठीक होता नहीं। गोमूत्र आसव जैसी चीज़ें लेना, या एक और रेफरेंस आया है कि जो भृंगराज के पत्ते होते हैं उसको लोहे की कढ़ाई पे तेल या घी में सेक लेना, उन पत्तों को खा के, अगर पत्ते नहीं मिल रहे तो उस पाउडर को भी लेके भून लेना, उसको खा के फिर जो दूध होता है, दूध में अगर जो अपना खदीर होता है, खदीर के पाउडर मिल जाते हैं, वो दूध में डालकर उबाल कर पीते हैं तो उससे भी जो श्वित्र है वो ठीक होने में मदद मिलता है। तो इतने सारे अलग अलग प्रयोग आयुर्वेद में बोले गए हैं। अगर आपको पुराना श्वित्र है तो पंचकर्म क्लीनिंग करा के इन प्रयोग को यूज़ करते हैं तो अच्छा खासा रिजल्ट या अच्छा खासा आराम आपको देखने उस पर मिल सकता है। तो ये तो था पुराने समय से बने हुए सफ़ेद दाग के बारे में आयुर्वेद में क्या कहा गया है उसके बारे में जानकारी, और ऐसे कौन से टॉपिक पे आप डिटेल्स देखना चाहते हैं वो भी कमेंट करके बता सकते हैं। तब तक के लिए स्वस्थ रहें, मस्त रहें।